दोस्तों, आज की इस वीडियो में क्लास टेंथ केमिस्ट्री के 10 ऐसे क्वेश्चंस बताने वाले हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाले हैं 2022 की यूपी बोर्ड परीक्षा में। सबसे पहले आपको केमिस्ट्री में ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ये क्वेश्चन बहुत ही बार आता है कि संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं, ठीक है, इसको उदाहरण सहित समझाइए, ये आता है तो आप ये याद कर सकते हैं किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक तथा प्राप्त उत्पादों में उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणु की संख्या समान होने पर सं, समीकरण संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाती है। मैं क्वेश्चन बता देता हूं आपको, बस आप आंसर इससे क्वेश्चन बैंक से देख सकते हैं। अपचयन उपचयन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत आता है, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता और दोस्तों जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं बार बार आपके टेंथ के केमिस्ट्री में, वो है सोडियम कार्बोनेट के दो प्रमुख उपयोग लिखिए। बहुत ही बार ये क्वेश्चन आता है, 2017 में हाल ही में पूछा गया है। प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, कांच तथा बोरेक्स के निर्माण में। सोडियम बाइकार्बोनेट के दो उपयोग लिखिए। ये cold drink, soda water, baking powder तथा दवाओं में प्रयोग होता है। धावन सोडा, ये दोस्तों क्वेश्चन बहुत ही बार आता है, इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट की श्रेणी में डाल सकते हैं। तो ये क्या होता है कि धावन सोडा का रासायनिक नाम तथा अणुसूत्र पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर आप जानते हैं कि धावन सोडा का रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट और अणुसूत्र होता है N A two C O three into ten H two O, N A two C O three into ten H two O इसका सूत्र रहता है। दोस्तों ये क्वेश्चन टेंथ की केमिस्ट्री में आपको ज़रूर देखने को मिलता है। शुद्ध आसुत जल का पीएच मान कितना होता है? देखो 2011, 14, 17, 18, 12 सब में पूछा गया। उदासीन विलयन में पीएच मान लिखिए, उदासीन विलयन का पीएच मान लिखिए। तो दोस्तों हम जानते हैं कि शुद्ध आसुत जल का जो पीएच मान होता है वो सेवन होता है, ठीक है। उदासीन विलयन का भी पीएच मान सेवन ही होता है। उत्तर में आपको सेवन लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको बार बार देखने को मिलता है टेंथ की केमिस्ट्री में, वो ये है कि क्या होता है जब बुझा चूना क्लोरीन से अभिक्रिया करता है। ब्लीचिंग पाउडर चूने से कैसे प्राप्त होता है, समीकरण दीजिए। तो ब्लीचिंग पाउडर का दोस्तों सूत्र आपको याद होना चाहिए C A O C L two, ठीक है, C A O C L two ये ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है। कैसे बनता है ब्लीचिंग पाउडर? जब बुझा हुआ चूना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए ओ एच का होल ट्वाइज ले लें प्लस सी एल टू ले लें, मतलब क्लोरीन से इसकी अभिक्रिया करा दें तो क्या बन जाता है, सी ए एक और ले लेंगे और C L two, C A O C L two. अब क्या बचा, दो एच बचे और एक ओ बचता है, तो यहाँ पे एच टू ओ जल बनकर बाहर निकल जाएगा। तो ये समीकरण बहुत ही बार पूछी जाती है। ब्लीचिंग पाउडर चूने से कैसे प्राप्त होता है? बुझे हुए चूने से अगर हम क्लोरीन की रिएक्शन करा देंगे तो हमें ब्लीचिंग पाउडर मिल जाता है। जिसको याद रखना, बहुत ही बार बार ये पूछा जाता है।
दोस्तों एक क्वेश्चन जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस किसे कहते हैं, इसे बनाने की विधि, गुण व उपयोग लिखिए। इसी क्वेश्चन को अलग-अलग तरह से पूछा जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है, प्लास्टर ऑफ जिप्सम से प्लास्टर ऑफ पेरिस मतलब पीओपी कैसे बनाएंगे, प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने की एक विधि एवं एक उपयोग आवश्यक समीकरण देते हुए लिखिए। तो एक ही क्वेश्चन, आंसर एक ही है, लेकिन क्वेश्चन अलग-अलग तरह से पूछे जाते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों जिप्सम को आपको लेना है, जिप्सम को अगर 120 डिग्री सेल्सियस से 130 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म कर देंगे तो प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है। पीओपी भी कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस को। कैसे बनता है, रासायनिक समीकरण कुछ इस प्रकार से होगी, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये है हमारा gypsum C A S O four into two H two O, ये होता है जिप्सम। जिप्सम के यहाँ पे दो अणु लिए गए हैं, टू मॉलिक्यूल्स लिए गए हैं। तो two C A S O four into two H two O कितने ताप पर गर्म करना होता है, 120 से 130 डिग्री सेल्सियस, डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो क्या बच जाएगा, सी ए एस ओ फोर का whole twice into H two O, या फिर इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस के C A S O four into half H two O. ये दोनों ही सूत्र पीओपी के होते हैं। इस तरह से भी हम पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस को लिख सकते हैं। तीन जल के मॉलिक्यूल अलग निकल जाएंगे। प्लास्टर ऑफ पेरिस के गुणधर्म आप पढ़ लीजिए। प्लास्टर ऑफ पेरिस सफ़ेद रंग का चूर्ण होता है जो तेज़ गर्म करने पर निर्जल सी, सी एस ओ फोर निर्जल कैल्शियम सल्फेट में बदल जाता है। देखो ये है पीओपी हमारा सी एस ओ फोर का whole twice into H two O. अगर हम इसको तेज़ी से गर्म कर देंगे तो क्या बन जाएगा, टू सी एस ओ फोर, और जो जल के मॉलिक्यूल थे वो बाहर चले जाएंगे, मतलब बाहर चला जाएगा, एक ही मॉलिक्यूल है तो कैल्शियम सल्फेट अलग हो जाता है और एच टू ओ अलग हो जाता है। और कुछ प्लास्टर ऑफ पेरिस के गुण हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस की जल से क्रिया करने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्लास्टर ऑफ पेरिस की अगर जल से हम क्रिया कराएंगे तो ऊष्मा उत्पन्न होती है और वह शीघ्रता से जिप्सम में बदलकर जम जाता है। इस क्रिया को प्लास्टर ऑफ पेरिस का जमना मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस की सेटिंग कहते हैं। सी एस ओ फोर का whole twice into H two O, ये क्या है, पी ओ पी है। अगर इसकी हम जल से फिर से क्रिया करा देंगे थ्री एच टू ओ से तो फिर से ये जिप्सम में बदल जाएगा। जिप्सम को 120 से 130 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो पी ओ पी बनता है। ये क्या है, पी ओ पी मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस। और अगर इसकी पी ओ पी की अभिक्रिया हम एच टू ओ से करा देंगे तो फिर वो फिर से जिप्सम में बदल जाएगा और जिप्सम में बदलकर जम जाएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस के उपयोग क्या हैं, शल्य चिकित्सा में हम जानते हैं हड्डी टूट जाती है तो प्लास्टर चढ़ाने में इसका यूज़ होता है, सांचे और मॉडल बनाने में इसका यूज़ होता है, मूर्तियां और खिलौने बनाने में भी इसका यूज़ होता है, इसका उपयोग होता है।
इसके अलावा दोस्तों आपको बेकिंग पाउडर, खाने का सोडा, इसका रासायनिक नाम, रासायनिक सूत्र या अणुसूत्र बनाने की विधि और दो भौतिक गुण तथा दो रासायनिक गुण आपको ज़रूर याद रखने हैं। देख सकते हैं आपकी कितनी बार ये पूछा जा चुका है, बारह, सोलह, अट्ठारह हर सन में लगभग पूछा जाता है। तो बेकिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या होता है दोस्तों? सोडियम बाइकार्बोनेट होता है इसका रासायनिक नाम। और इसका सूत्र क्या होता है? अणुसूत्र होता है N A H C O three। ठीक है, बनाने की विधि क्या है कि अगर हम सोडियम हाइड्रोक्साइड में सी ओ टू गैस प्रवाहित कर देंगे तो सोडियम कार्बोनेट, बेकिंग सोडा, ठीक है, बेकिंग सोडा नहीं बनता, ये सोडियम कार्बोनेट अभी बना है, प्लस एच टू ओ बनेगा। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, पहले स्टेप में जो सोडियम कार्बोनेट बना होता है N A two C O three, इसकी एच टू ओ और सी ओ टू से क्रिया कराते हैं तो N A H C O three बन जाता है, जो कि सोडियम बाइकार्बोनेट है। बेकिंग सोडा या खाने का सोडा भी इसको कहते हैं। इसके गुण आपको याद रखने रखने हैं। एक सफ़ेद क्रिस्टलीय जल में अल्प विलेय पदार्थ है, ठीक है, इसका जलीय विलयन अम्लीय होता है। इसको गर्म करने पर ये सोडियम कार्बोनेट, जिसको धावन सोडा कहते हैं, धावन सोडा क्या है? N A two C O three, ये है धावन सोडा और ये है बेकिंग सोडा। तो धावन सोडा में बदल जाता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। देखिए ये है बेकिंग सोडा, अगर इसको गर्म करेंगे तो सोडियम बाइकार्बोनेट, सॉरी हाँ सोडियम बाइकार्बोनेट ये है, N A H C O three क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट है ये। इसको गर्म करते हैं तो क्या बन जाता है? N A two C O three plus H two O plus C O two. ये सोडियम कार्बोनेट यहाँ पर इसके नीचे लिखा होना चाहिए था, थोड़ा सा इधर हो गया, ठीक है। तनु अम्लों के साथ अगर इसकी क्रिया कराएंगे तो जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। अगर हम बेकिंग सोडा N H C O three को एच सी एल से करा देंगे तो नमक बन जाएगा, जल बन जाएगा और सी ओ टू गैस निकलेगी। अगर बेकिंग सोडा को एच टू एस ओ फोर से करा देंगे तो सोडियम सल्फेट बन जाएगा, जल बन जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन जाएगी। इसी तरह से धावन सोडा के लिए भी आपको पढ़ना है, बेकिंग सोडा, धावन soda, bleaching powder, plaster of Paris. तो पीओपी मैं बता चुका हूं। अब है हमारे पास ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण की विधि, रासायनिक सूत्र, गुण और उपयोग कैसे करेंगे देखते हैं। ब्लीचिंग पाउडर विरंजक चूर्ण भी इसको कहते हैं। इसका रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। और अणुसूत्र क्या होता है? C A O C L two, calcium oxychloride, C A O C L two, calcium oxychloride. ठीक है, बनाने की विधि क्या है? बुझे हुए चूने पर यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पर अगर क्लोरीन की अभिक्रिया करा देंगे तो बन जाता है सी ए ओ सी एल टू, मतलब ब्लीचिंग पाउडर और एच टू ओ। गुण पढ़ लेते हैं। यह एक हल्के रंग का पीला, हल्के पीले रंग का ठोस पदार्थ है जिसमें क्लोरीन जैसी गंध आती है। कैसी गंध आती है? क्लोरीन जैसी गंध आती है।
इसे जल में घोलकर गर्म करने पर क्लोरीन गैस निकलती है। इसका जलीय विलयन दूधिया होता है। अगर ब्लीचिंग पाउडर को जल में घोल देंगे तो क्या बन जाएगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, बुझा हुआ चूना और क्लोरीन गैस निकल जाएगी। अगर H two S O four से अभिक्रिया कराएंगे तो कैल्शियम सल्फेट बनेगा, जल बनेगा और क्लोरीन गैस बाहर निकलेगी। क्लोरीन गैस ज़रूर बाहर निकलती है। अगर एच टू ओ से क्लोरीन, ये जो क्लोरीन गैस निकलती है ये जल से क्रिया करके नवजात ऑक्सीजन देती है, जो रंग युक्त पदार्थ को रंगहीन पदार्थ में ऑक्सीकृत कर देती है, उनका रंग उड़ जाता है। ब्लीचिंग पाउडर एसीटोन तथा अल्कोहल के साथ जल की उपस्थिति में क्रिया करके क्लोरोफॉर्म भी बनाता है। इंटरमीडिएट का टॉपिक है, इसको आप छोड़ भी सकते हैं, कोई आवश्यकता नहीं है हाई स्कूल में। उपयोग क्या है ब्लीचिंग पाउडर के? ऊन को सिकुड़ने से बचाने के लिए, ऑक्सीकारक के रूप में, क्लोरोफॉर्म बनाने में, चीनी को सफ़ेद करने में, पेयजल को जीवाणु रहित करने में, सूत लकड़ी की लुगदी आदि का रंग उड़ाने में और विरंजक मतलब पदार्थों का रंग उड़ाने में इसका उपयोग होता है। तो दोस्तों ये थे केमिस्ट्री के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक। मैं आपको बता देता हूँ, एक तो है ब्लीचिंग पाउडर, एक है प्लास्टर ऑफ पेरिस, एक है आपका बेकिंग सोडा और एक है आपका वॉशिंग सोडा जिसे धावन सोडा भी कहते हैं, सोडियम कार्बोनेट। इसके अलावा पीएच मान आपको पढ़ना है। इसके अलावा मैंने आप जो भी छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं उनको आप ज़रूर तैयार करना। नेक्स्ट वीडियो में भी कुछ केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके साथ शेयर करेंगे। बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए आप इन टॉपिक्स को ज़रूर ज़रूर तैयार कीजिए। Guys thanks for watching and listening me and good luck for future दोस्तों। Thank you and bye bye.